तो हेलो और वेलकम यू आल, आज हम बात करेंगे विपरो लिमिटेट के बारे में यहाँ पर अगर देखा चाहें तो आपको यहाँ गलती बिल्कुल भी नहीं करना है क्या गलती नहीं करना है और इस वीडियो में आपको पता चलेगी और नए निवी शकों के लिए एक बड़ा मोगा यहाँ पर मिलेगा और विपरो में जो पैटन में आपको बताऊंगा सेवड़ पैटन आज हम मार्केट में भी देखने को मिला था वे वडो गैस बिल्कुल हूं पर वीडियो को एन तक देखना क्योंकि काफी helpful यह वीडियो होने वाला है तो गाइस यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर उससे पहले है अब अभी तक आपने The Margin Trader मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर देना कि हम अबडेट के लिए शेयर की लेडिस न्यूज के लिए तो गाइस वीडियो को गता है स्टार्ट तो गाइस बात कर रहे है विपरो लीमिटेट के बारे में फिप्रो लिमिटेट यहां पर बात करें अगर इसके करण्ट प्राइस की तो 552 रुपे पे स्टॉक ने आज दी है क्लोजिंग 7 रुपे 25 पेसे तक स्टॉक के यहां पर बढ़ गया था 1.33 परसन के हिसाफ से आज भले ही तेजी हमें देखने को मिली हों बस चार्ट को हम बात करें तो अगर दिखा जाए तो मार्केट में भी कुछ ऐसा है आज मोमिन्टम आया था एक रेंज में स्टॉक ने काम किया यहाँ पर मार्केट ने काम किया था और ब्रेक-अट देख सिद्धा नीच आया था तो वही विव और यहाँ पर अगर दीखा जाए तो मैंने बोला था कि गाइस इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो काफी बड़ी गिरावट आएगी तो गिरावट आई भी और स्टॉक ने आज रिकावरी भी कि बट यहाँ पर इस लेवल को यह ब्रेक नहीं कर पाया तो यहाँ से रिवर पॉजिटिव क्योंकि हाँ यहाँ से स्टॉक ऊपर चले गया है तो मतलब यहाँ से तेजी आ सकती है बट गाइस कहीं न कहीं अगर देखें तो यहाँ पर डबल टॉप पैटन है तो यहाँ से उपर भी आता है तो सीधा है रिवर्सल लगा देंगा एक बड़ा वाला तो इसा कुछ पैटन बन सकता है और यह जो डॉटर लाइन है हमने किसलिए बनाए क्योंकि एक इंपोर्टेंट लेवल ता यही से सपोर्ट यही से ब्रेक आउट देके उपर गया आता तो यही से बिल्कुल निचे की और भी आ सकता है आपको यह बात ध्यान में रखने होंग तो यहाँ पर 520 रुपे तक स्टॉक आ सकता है अगर यहाँ पर गिरावट कंटिन्यू रही तो वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर इस ब्रडिक्लियो लेवल को 520 के लेवल को भी अगर रप्रेक कर देदा है तो यहाँ पर 446 रुपे तक स्टॉक में गिरावट विपरो में गिरावट के अगर बात कर दो तो 52 रुपे 75 पेसे तक स्टॉक एक कंटिन्यू वहाँ पर गिरा है 8.72% के हिसाब से और गैस एक महीने में स्टॉक देखें तो 151 रुपे 70 पेसे के साथ स्टॉक में गिरावट है 21.56% के हिसाब से वही अगर देखें गैस तो य रुपे 45 पेसे तक स्टॉक गिरा है गाइस बिल्कुल यहाँ पर हाई लगा रहा था वही सदन किरा उठ हमें देखने को मैंने माइनस 6.51 परसंग के हजाब से स्टॉक गिरा है वह गाइस वही अगर देखा जाए इसका मार्केट कैप 3.02 लाक करोड का मार्केट कैप है पी रेशियो अगर देखा जाए तो 25.04 का पी रेशियो है 0.23 परसंग का स्टॉक डिविडेंड भी देता है गाइस ओपन कहा हुआ था स्टॉक तो ओपन हुआ था है 550 रुपे 10 पेसे के प्राइस पे हाई लगा था स्टॉक ने पांसो चोसर्ट रुपे 95 पेसे का और लो लगा था इसने पांसो च्यालिस रुपे पेसेट पेसे का तो गाईज यहाँ पर open भी तगड़ा यहाँ पर हुआ था हाई अच्छा लगा था इसने बटर पेसे लो लगा दिया गाईज यहाँ पर अगर बात करें विप्रो के हाई की तो 749 रुपे अब 85 पेसे का हाई है और 397 रुपे पिचातर पेसे का लो भी आपको देखने का पर मिल जाएगा 22 बात करें अगर इसके रेजिस्टन्स और सपोर्ट लेबल्स की तो 1st रेजिस्टन्स लेवल 565 रुपे से 36 पेसे का है 2nd रेजिस्टन्स लेवल 565 रुपे अबे पिचातर पेसे का है और 3rd रेजिस्टन्स लेवल 575 रुपे 07 पेसे का है support level से यहापर first support level 535 रुपे 69 पेसे का second support level 526 रुपे 80 पेसे का third support level 515 रुपे 97 पेसे का दीख जाएगा guys बात कर लेए अगर price performance की तो price performance बड़ा फिर सीधा गिर गया है case है बड़ा कब 3 years और 1 year का 3 years का देखे 107.39% प्लस में है 1 year का 27.34% प्लस में है बट ये रण हाप का माइनस में है 22.81% वही गाइस अगर देखा चाहे यहाँ पर 3 months का माइनस 15.95% माइनस में है 1 month का भी 21.73% माइनस में है और 1 week का 8.74% माइनस में दिखाई देगा वही अगर बात कर ले इसमें क्या आपको trade value देखने को मिलेगा आज का trade value तगड़ा था 2 करोड के सम्तिंग का trade value आज हमें देखने को मिला और 74 lakh का है prominent delivery और फिए कर बात करें एस्टर डे की तो 2 करोड का trade value है 77 lakh का है prominent delivery और 1 week के अवरेज में 2 करोड का trade value conception ofLife 70 lakh derived delivery और 1 month के अवरेज में 1 करोड का trade value दिखेंगा और 52 lakh का Combinant Delivery देखने को मिल जाएगा अगर बात करें Community sentiments के आकड़े क्या कहते हैं तो Community sentiments के आकड़ों में 88% जो लोग है बिल्कुल buy करने के लिए रहे हैं और 9% लोग की और से कहा जा रहा है आपर sell के लिए और 3% लोग की और से कहा जा रहा है आपर hold के लिए और आपको अगर वीडियो अच्छा लगाओ वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो ठेंक्यो